सो, आज अपन बात करने वाले हैं, दो वर्ड होते हैं जो अपन को काफ़ी बार कंफ्यूजन करते हैं कि flora and fauna में डिफरेंस क्या होता है, कि flora क्या होते हैं एंड fauna क्या होते हैं। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि जो flora होते हैं वो तो किसके अंदर आते हैं, वनस्पति जात के अंदर आते हैं, जबकि जो fauna होते हैं वो किसके अंदर आते हैं, प्राणी जात के अंदर आते हैं। तो अपन सबसे पहले बात कर लेते हैं flora की कि flora क्या है। तो flora is the plant life occurring in a particular region और टाइम। मतलब इसका मीन्स क्या हो गया कि किसी कोई भी क्षेत्र विशेष है, वहाँ पर जितने भी प्लांट्स होते हैं या जो पौधे होते हैं, जितने भी पाए जाते हैं उस स्थान पर, उन सभी को एक जगह यदि अपन इकट्ठा कर लें, सम्मिलित कर लें, तो उस चीज़ को, उस जगह को, उस एरिया को क्या बोलेंगे अपन, flora बोलेंगे। मतलब किसी क्षेत्र विशेष में पाए जाने वाले सभी पेड़ पौधों को सम्मिलित रूप से अपन क्या बोलेंगे, flora बोलेंगे, वनस्पति जात बोलेंगे। That's clear. इसके अंदर कौन आ जाते हैं, प्लांट्स आ जाते हैं। क्या आ जाते हैं, प्लांट्स आ जाते हैं। जैसे फूल हो गया अपना, जितने भी प्लांट्स वगैरह है जो सब कुछ इसके अंदर आ जाते हैं flora के अंदर, क्योंकि नाम से ही पता चल रहा है flora वनस्पति जात। अब बात कर लेते हैं कि इसकी लगभग क्या है कि 47,000, कितनी 47,000 स्पीसीज है वो flora की कहाँ पाई जाती है, इंडिया के अंदर पाई जाती है। That's clear, ये आपको पता चल गया। अब अपन पता चल गया होगा आपको कि flora क्या हो गया। अब बात कर लेते हैं fauna की कि fauna क्या होता है। तो fauna मतलब क्या हो गया, प्राणी जात। Fauna is all the animal life of any particular region और टाइम। इसका मीन्स क्या हो गया कि किसी क्षेत्र विशेष के अंदर जितने भी पशु पक्षी हैं, जंतु हैं, वो सब पाए जाते हैं, उनको सम्मिलित मतलब रूप से अपन क्या बोल देते हैं, प्राणी जात मतलब fauna कह देते हैं। मीन्स किसी क्षेत्र विशेष में पाए जाने वाले सभी पशु पक्षियों व जंतुओं को सम्मिलित रूप से अपन क्या बोल देते हैं, fauna मतलब प्राणी जात बोल देते हैं। fauna के अंदर कौन कौन आ जाते हैं, अभी अपन ने बात की पशु पक्षी आ जाते हैं, जंतु मतलब बर्ड्स आ गए, एनिमल्स आ गए, फिशेस आ गई, इंसेक्ट्स आ गए, ये सबके सब किसके अंदर आ जाते हैं, fauna मतलब प्राणी जात के अंदर आ जाते हैं। अब इंडिया के अंदर बात करें तो 81,000 स्पीसीज है वो fauna की कहाँ पाई जाती है, अपने इंडिया के अंदर पाई जाती है। अब आप लोगों के लिए एक छोटा सा क्वेश्चन है, वो आप मेरे को बताइए कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन ये है कि how many flora and fauna species present in the world, मतलब दुनिया के अंदर कितनी वनस्पति और जो जीव जाति है उनकी प्रजातियां अभी मौजूद है। ये क्वेश्चन है आपके लिए जो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइए कि पूरी दुनिया के अंदर, ये तो मैंने आपको इंडिया के अंदर बताया कि 47 तो क्या होती है flora की, एंड 81 क्या fauna की जो स्पीसीज प्रजाति है ये अपने इंडिया के अंदर पाई जाती है। जबकि पूरे वर्ल्ड की अपन काउंट करें तो वो आप मेरे को बताइए कि पूरे वर्ल्ड के अंदर fauna एंड, एंड जो flora है इनकी स्पीसीज कितनी पाई जाती है। Thank you. Next video में अपन फिर मिलेंगे।